कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल सुनेल सौटेंड में तो आज हम लोग भी हाद सिविल कोट के लिए डिक्टेशन लिखेंगे जिसमें टोटल तीन सो सब्द हैं तो आप डिक्टेशन लिखने के लिए तैयार हैं और अगर आप पैड़ जोन करना चाहते हैं तो वाट्सप नेमर संपर करके पैड़ जोन कर सकते हैं इसमें आपको डिक्टेशन का सब चिन दिया जाएगा चलिए डिक्टेशन को स्टार्ट करते हैं इलहाबाद हाई कोर्ट ने वारानसी की ज्यानबापी मस्चीद में एसाई पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है कोर्ट ने वारानसी जीला जज की 21 के जुलाई की सर्वे की आदेश को बरकरार रखा एसाई सर्वे को चुनावती देने वाली अंजुमन इंतजामिया मस्चीद कमेटी की याचिका खारिज कर दि हाई कोर्ट ने कहा जनहित में एसाई का सर्वे जरूरी है कुछ सर्थों के साथ इसे लागू करने की अविसकता है जुलाई के अंतिम सब्ताह में हाई कोर्ट ने दोनों पच्छों की तरफ से लगातार दो दिन बहस चली थी चीफ जर्टिस प्रित्मकर दिवाकर की बेंच ने 27 चुलाई को फैसला रिजर्व कर लिया था दरसल पिछले दिनों वाराण सी कोर्ट के एसाई के सर्वे का आदेश दिया था एसाई को 4 अगस्त तक सर्वे की रिपोर्ट वाराण सी कोर्ट को सौपनी थी इसके खिलाप अंजुमन मस्चीद कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था सुप्रीम कोर्ट ने 24 जुलाई को एसाई के सर्वे पर 26 जुलाई साम 5 बजे तक के लिए रुख लगा दी थी और मस्चीद कमेटी को हाई कोर्ट जाने से कहा था इसके बाद कमेटी ने हाई कोर्ट का रुख किया था हाई कोर्ट ने रुख के आदेश को आज यानि तीन अगस्त तक के लिए बढ़ा दिया था आपको बता दें साल 2021 में पांच महिलाओं ने वरानसी के सिविल जज के सामने एक सूट दायर किया था इसमें उन्होंने ज्ञानवापी मस्चीद के भगल में बने स्रिंगार गवरी की रोजाना पूजा करने की अनुमती देने की मांग की थी हाई कोट के सामने दोनों पच्छों की ओर से क्या क्या तर्ग दिये गए मस्चीद कमेटी नि कहा था कभी भी इस मामले में पच्छकार नहीं रहा है फिर भी उसे आदेश दिये गए अगर सर्वे होता तो उनको दावों से लगता है की पूरे मस्चीद परिसर को नट कर दिया जाएगा कमेटी नि ए भी कहा था कि धाचे को नुकसान पहुंचाया जा सकता है समाप्त पैड़ बैजवान करने के लिए आप दिये हुए वाटसप नमबर के समपर कर सकते हैं आपको प्रतिदिन डिक्टेशन और सब्चिन मिलेगा